So hello everyone, welcome back to our channel. So जो हमारा आज का टॉपिक है वो है प्रमेह, जो कि Diabities mallitus हम मॉडर्न मेडिकल साइंस से कंपेयर करते हैं और मधुमेह से भी हम इसको हिंदी में या इस व्याधि को मधुमेह से भी हम कंपेयर करते हैं। तो बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो हम ये जान लें कि इसके बाद हमने रक्त पित्त और कुष्ठ पढ़ना है, वो दोनों रो व्याधि जो हैं अभी बची हुई हैं। मैंने पिछली वीडियोस में कमेंट्स में पूछा था, उससे बहुत कन्फ्यूज़न हुई थी, तो इसके बाद हम डायरेक्टली रक्त पित्त और कुष्ठ पे देखेंगे वीडियोस। तो आज हम देखेंगे Diabities mallitus यानी प्रमेह। तो सबसे पहले प्रमेह को शुरू करने से पहले हम एक उसकी निरुक्ति देखेंगे कि प्रकर्षणे प्रभुतम मूत्र त्यागम करोति यस्मिन रोगे स प्रमेह, यानी अर्थात बार बार और प्राय गंदे मूत्र का त्याग ही प्रमेह कहलाता है। जिसका सिंपल सा अर्थ है कि प्रमेह में क्या होता है, बार बार मूत्र का त्याग होगा, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होगी और मूत्र कैसा होगा, गंदा होगा। तो प्रमेह पढ़ने से पहले सिंपल सा हमें ये जानना ज़रूरी है कि प्रमेह एग्जैक्टली होता क्या है। तो यह प्रमेह की टिपिकल एक डेफिनेशन या निरुक्ति के साथ इसकी डेफिनेशन, तो इस तरीके से हमें प्रमेह हमारा पता चल गया। नाउ अब बात करते हैं व्याधि परिचय की। तो व्याधि परिचय में हमारा सबसे पहला पॉइंट रहता है कि आचार्य ने प्रमेह को महागत माना है। तो आचार्यों ने जो है प्रमेह को महागत माना है। और दूसरा पॉइंट हम करते हैं कि प्रमेह जो है मिथ्या आहार विहार से उत्पन्न होने वाली व्याधि है। ये बहुत ध्यान में रखने वाली चीज़ है क्योंकि आगे हम निदानों का जब सेवन इसमें देखेंगे कौन-कौन से निदानों से होता है, तो वहाँ ये मुख्य पॉइंट आएंगे, ये मेन पॉइंट्स आएंगे। तो प्रमेह जो है वो मिथ्या आहार विहार से उत्पन्न होने व्याधि है। और तीसरा पॉइंट है इसमें कफ प्रधान त्रिदोष प्रकोपित होता है। त्रिदोष सारे हैं, तीनों दोष हैं, लेकिन जो प्रधान दोष है वो कफ दोष के द्वारा प्रमेह जो है व्याधि उत्पन्न होती है जब कफ दोष मुख्यतः प्रकोपित होता है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट हमारा यह है कि यह मेदोवह स्रोतस की व्याधि है। मेदोवह स्रोतस की यह व्याधि है, ये हमने फर्स्ट ईयर में या सेकेंड ईयर में भी रोग निदान फर्स्ट में पढ़ा है कि कौन से स्रोतस की कौन सी कौन सी व्याधियाँ होती हैं। नाउ निरुक्ति प्रमेह की हमने ऊपर डिस्कस कर ली, यहाँ पे हम किसकी डिस्कस कर रहे हैं, मधुमेह। तो मधुमेह को क्या बोलेंगे, महेशु उच्च मधु इव मधुरम महिति, यानी कि मधु के समान मूत्र का त्याग ही मधुमेह है। तो देखिए प्रमेह और मधुमेह जो है आप एग्जैक्ट सेम नहीं बोल सकते दोनों का। हालांकि बुक में जो है प्रमेह को ही ब्रैकेट में मधुमेह लिखा है, बट दोनों में एक चीज़ का डिफरेंस है। प्रमेह एक मूत्रल रोग है। प्रमेह जो है अगर पर्सनली उसको कैटेगराइज करेंगे तो वह एक मूत्रल रोग है। वहीं मधुमेह भी मूत्रल है, पर उसके कुछ विशिष्ट लक्षण हैं। जैसे प्रमेह में हमने पढ़ा था कि बार बार जो है मूत्र की प्रवृत्ति तो होती है लेकिन गंदे मूत्र का त्याग होता है। वहाँ पर कहीं भी ये नहीं आया कि मधु के समान मूत्र का त्याग होता है, जबकि मधुमेह में है कि मधु के समान मूत्र का त्याग ही मधुमेह है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो सकता है सभी को, लेकिन जो है एग्जैक्ट सेम हम प्रमेह और मधुमेह को नहीं बोल सकते। प्रमेह में है कि गंदे मूत्र का त्याग हो रहा है, वहाँ पे एग्जैक्ट आपको बताया नहीं गया है कि मधुर मूत्र या मधुर वर्ण का या मधुर आभा वाला जो है मूत्र का त्याग हो रहा है। यहाँ पर मधुमेह में एग्जैक्टली बताया गया है कि मधु के समान जो मूत्र का त्याग है वही मधुमेह। तो ये चीज़ समझने में थोड़ी समझने वाली है, तो एक बार आप पर्टिकुलरली से फिर से देख लें शुरू से निरुक्ति तक। नाउ अब बढ़ते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट निदान की तरफ कि किन निदानों से हमारा प्रमेह रोग उत्पन्न होगा। तो बहुत ईजी है, मैंने ऊपर बोला था व्याधि परिचय में दो पॉइंट हाईलाइट किए हैं कि मिथ्या आहार विहार से उत्पन्न एवं कफ प्रधान त्रिदोष इसमें प्रकोपित होता है। तो मिथ्या आहार विहार से तो प्रमेह रोग उत्पन्न होगा ही होगा, और जो कफवर्धक आहार विहार, कफवर्धक विहार करेंगे, जो आहार करेंगे, उनसे भी जो है प्रमेह रोग उत्पन्न होगा। तो देखते हैं, जैसे कि सबसे पहला पॉइंट यही है, कफवर्धक आहारों का अतिसेवन से प्रमेह उत्पन्न होता है। नाउ अगला पॉइंट है गुड़ मिश्री मिठाई का अतिसेवन, ये भी कफवर्धक आहार विहार ही हैं, तो इनसे भी प्रमेह उत्पन्न होगा। नेक्स्ट है शीत स्निग्ध मधुर तथा मेद्य पदार्थों के अतिसेवन से भी जो है आपका प्रमेह रोग उत्पन्न होता है। नाउ विहारज अगर देखें तो दिवा स्वप्न करने से, अव्यायाम करने से तथा आलस्य, तीनों ही चीज़ों से कफ बढ़ता है। तो कफ जब भी बढ़ेगा तो प्रमेह रोग की आपको उत्पत्ति हो सकती है, तो इन्हीं तीनों की वजह से प्रमेह रोग उत्पन्न होता है। नाउ सुखपूर्वक गद्देदार आसन पर बैठने से भी जो है प्रमेह रोग उत्पन्न हो सकता है। तो ये सब निदान है जिनके कारण प्रमेह रोग की उत्पत्ति हो सकती है। तो मेनली आप व्याधि परिचय से ही इस निदानों का पता लगा सकते हैं, तो ये काफ़ी ईजी था। नाउ अगला हम बढ़ेंगे इसकी संप्राप्ति की ओर। तो नाउ हमारा नेक्स्ट टॉपिक है संप्राप्ति, कि पूरा रोग जो है प्रमेह रोग वो उत्पन्न कैसे हो रहा है। तो संप्राप्ति देखने से पहले यहाँ हमने लिखा है बिफोर संप्राप्ति we need to know दोष एंड दोषी ऑफ प्रमेह। संप्राप्ति जानने से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि प्रमेह में कौन से दोष होते हैं और कौन से उसके दोष होते हैं। उसी के अकॉर्डिंग संप्राप्ति भी पढ़ेंगे और संप्राप्ति घटक में भी हम इजीली लिख पाएंगे। तो प्रमेह में तीनों दोष होते हैं, त्रिदोष हमने पढ़ा है मुख्यतः, लेकिन कफ दोष होता है। तो वात पित्त कफ तीनों ही प्रेजेंट है, लेकिन मुख्यतः उसमें कफ दोष की प्रधानता रहती है। और प्रमेह के दस दूष्य बताए गए हैं, वो ईजी हैं। रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि नहीं आती है, मज्जा एवं शुक्र, तो ये सात धातुओं में से छह धातुएं आती हैं, अस्थि छोड़ देना है। उसके बाद है ओज, वसा, लसिका, अम्बु, तो ये आपके प्रमेह के दस दूष्य हैं। तो तीन दोष दस दूष्य ये प्रमेह में होते हैं, जो प्रमेह उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। नाउ अब संप्राप्ति की ओर चलें तो कैसे ये रोग उत्पन्न हो रहा है। तो सबसे पहले निदानों का अतिसेवन किसी व्यक्ति ने किया, मुख्यतः कौन से निदान, कफवर्धक आहार विहार का सेवन किया। तो कफवर्धक जो भी आहार विहार का सेवन होगा तो शरीर में तब तीन कंडीशन आएंगी, तीनों ही कफ से रिलेटेड हैं। क्या? अंग शैथिल यानी अंगों में भारीपन, दूसरा है मंदाग्नि, कफ बढ़ जाने से मंद अग्नि मंद हो जाती है, तीसरा है मेदोवृद्धि यानी मेद की वृद्धि। तो तीनों ही रिलेटिव हैं, तीनों ही रिलेटिव कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं हम कि अंगों में शैथिलता आ रही है, मंदाग्नि हो रही है और मेदोवृद्धि हो रही है। नाउ अब जब अंगों में शैथिलता आ रही है, अंग शैथिल्य हो रहा है, तो क्या हो रहा है? नीचे हो रहा है मेद में सम्मूर्छना हो जा रही है, मेद जो है सम्मूर्छित हो गया है। नाउ उसके इसके मेद के सम्मूर्छित होने से मेद की दुष्टि हो गई है, मेद नाउ थोड़ा आ, मेद जो है दुष्ट हो गया है। उस जब मेद दुष्ट हुआ तो उसके बाद है शरीरज क्लेद की दुष्टि हुई, यानी शरीरज क्लेद दुष्टि माने शरीर का जो जलीयांश है उसकी दुष्टि हो गई क्योंकि मेद की दुष्टि हुई थी, उसी से शरीर का जो क्लेद भाग है, जलीयांश भाग है, उसकी दुष्टि हो गई। जब जलीयांश भाग की दुष्टि हुई तो उसने क्या किया, मूत्र मार्ग में गमन किया। उसने क्या किया, मूत्र मार्ग में गमन किया, जिससे बस्ती इंसान स्थान में संचय हो गया। तो मूत्र मार्ग में जब भी गमन करेगा तो बस्ती में आके जो है वहाँ संचय हो गया, दोष एकत्रित हो गए। फिर उससे क्या हुआ, मूत्रता जो हो गई अधिक मात्रा में आई, जिससे प्रमेह रोग की उत्पत्ति हुई। तो यही है अंग शैथिल्य से संप्राप्ति। सिंपल सी, सबसे पहले मेद सम्मूर्छना हुई, उसके बाद मेद दुष्टि हुई, शरीर का क्लेद बढ़ा, क्लेद जो है मूत्र मार्ग में गमन किया, जिसमें स्थान संचय कहाँ बनाया, बस्ती में। उसके बाद मूत्र की अधिकता हुई और प्रमेह रोग उत्पन्न हुआ। नाउ मंदाग्नि और मेदोवृद्धि से कैसे होगा? मंदाग्नि से क्या हुआ, आमरस का निर्माण हुआ। जब भी अग्नि मंद होगी तो आमरस बनेगा, ये हमने सारी व्याधियों में पढ़ा है। आमरस के निर्माण के बाद क्या हुआ, मार्ग अवरोध कर दिया, उसी आमरस ने मार्ग का अवरोध कर दिया। वहीं मेदोवृद्धि में शैथिल्यता हुई, सौथल्य हुआ, मेद की भी जब भी वृद्धि होगी तो शैथिल्य भारीपन हुआ, उसने भी क्या है, उसकी वजह से मार्ग का अवरोध हो गया। दोनों ही केसेस में जब मार्ग का अवरोध हुआ तो वात का प्रकोप हो गया। जब वात प्रकोपित हुआ तो ओज की दुष्टि हो गई, ओज जो है दूषित हो गया। फिर ओज का शरण हुआ, जब ओज की दुष्टि हुई तो ओज का शरण होने लगा और ओज के शरण से ही प्रमेह रोग जो है वो उत्पन्न हुआ। और यहीं से हम इसकी संप्राप्ति घटक भी देखेंगे। तो दोष हमने पहले ही पढ़ लिया था व्याधि परिचय में कि कफ प्रधान त्रिदोष होता है। दूष्य हमने दस पढ़ लिए, ऊपर जो हमने बताए थे रस, रक्त, मांस, मेद, मज्जा, शुक्र, ओज, वसा, लसी का अंबु, ये दस इसके दूष्य हैं। स्रोतस हमें पता है, स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया था कि मेदोवह और मूत्रवह स्रोतस में आएगा। मेदोवह की ये व्याधि है, लेकिन मूत्रवह स्रोतस इंक्लूड हो रहा है क्योंकि बस्ती जो है बस्ती में स्थान संचय हो रहा है और मूत्र मार्ग में गमन भी करता है, इसलिए इंक्लूड किया है मूत्रवह स्रोतस को भी। उसके बाद स्रोतोदृष्टि देखें तो यहाँ संग या अति प्रवृत्ति होगी। संग यानी ऑब्स्ट्रक्शन भी हो रहा है, कहाँ, क्योंकि आपने मंदाग्नि और मेदोवृद्धि में देखा कि मार्ग का अवरोध हो रहा है, तो मार्ग का अवरोध होने से क्या है, यहाँ संग हो रहा है। और अति प्रवृत्ति कैसे हो रही है, मूत्र जो है अति मात्रा में बाहर निकल रहा है, तो उसके कारण अति प्रवृत्ति भी हो रही है। तो स्रोतोदृष्टि यहाँ संग और अति प्रवृत्ति आ जाएगी। तो अब आते हैं हम प्रमेय की भेद की ओर, जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसको याद करने के लिए हम ट्रिक्स और मेमोनिक्स बनाएंगे और उसी से हम इसको लर्न करेंगे। तो प्रमेय के भी काफ़ी भेद हैं। सबसे मेन भेद जो है वो है वातज, पित्तज एवं कफज प्रमेय। उसके बाद जो है कुछ अन्य भेद भी आचार्य ने बताए हैं, आचार्य चरक ने कुछ भेद बताए हैं, आचार्य सुश्रुत ने कुछ भेद बताए हैं एवं आचार्य वाग्भट ने भी कुछ भेद इसके वर्णित किए हैं। तो सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कफज प्रमेय, पित्तज प्रमेय एवं वातज प्रमेय। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम याद कैसे करें? तो कफज प्रमेय जब भी आएगा तो आपको एक चीज़ याद रखनी है कि कफज प्रमेय में सात सौ उदक, इक्षु बालिका एवं अलाल में है। आपको क्या याद रखना है, कफज प्रमेय में सात सौ सात सौ उदक, इक्षु बालिका एवं अलाल में है। तो इससे आपके सात प्रकार के कफज प्रमेह निकलेंगे और वो सात प्रकार के कफज प्रमेह क्या है? एक तो उदक में है, इक्षु बालिका में है, अलाल में है, तीन तो ये हैं। उसके बाद सात सौ से आपको सात सौ से शुरू होने वाले कफज प्रमेह के भेद बताने हैं। तो वो है सांद्र में है, सांद्र प्रसाद में है, शुक्र में है, शुक्ल में है, शीत में है, सिकता में है और सने में है। सबके पीछे मेह लगाना है। तो यही है आपके पूरे सात, सात सौ से सात सांद्र, सांद्र वाले, उदक, इक्षु बालिका और अलाल में। तो इसके लक्षण भी हम यहीं पे कंबाइनली देख लेते हैं ताकि पीछे इसके लक्षण दोबारा डिस्कस ना करने पड़े। तो सांद्र में कौन सा प्रमेय है कफज में, जिसमें बासी मूत्र गाढ़ा हो जाए, वो इसका लक्षण है सांद्र में का। उसके बाद सांद्र प्रसाद की अगर बात करें तो सांद्र प्रसाद में क्या होगा, इसमें मूत्र सांद्र तथा कुछ निर्मल होता है, कुछ मूत्र जो है सांद्र रहेगा और तथा कभी मूत्र जो है निर्मल रहेगा। अब वहीं शुक्र नाम से ही क्लियर है, शुक्र में, में क्या होगा, शुक्र मिला हुआ मूत्र उत्पन्न होगा ना। उसके बाद है शुक्ल में, शुक्ल में, में क्या है, चावल के आटे के वर्ण वाला मूत्र त्याग व्यक्ति करेगा। शीत में, में मधुर एवं मूत्र जो है शीतल होगा और उसका बार बार त्याग होगा। सिकता में में क्या होगा, छोटे छोटे कणों के रूप में मूत्र का त्याग होगा, यानी इंसान छोटे छोटे कणों के रूप में मूत्र को बार बार त्याग कर रहे हैं। शनि में में क्या होगा, वेग रहित कठिनता से मूत्र का त्याग होगा। तो ये सब नाम के अकॉर्डिंग है, इजीली समझ सकते हैं, इजीली लिख सकते हैं। तो ये थे हमारे कफज प्रमेय। नाउ अब बढ़ते हैं हम अपने पित्तज प्रमेय की ओर। तो पित्तज प्रमेय को याद करना बहुत इजी है, कोई ट्रिक याद नहीं करनी, बस ये याद रखना है दिमाग में कि पित्तज प्रमेय रंगों से, रंगों के अनुसार चलता है। पित्तज प्रमेय किसके अनुसार चलता है? रंगों के अनुसार चलता है। तो इसमें कौन-कौन से रंग आएंगे? काला, नीला, हरा, लाल, क्षार, मंजिष्ठा। क्षार मंजिष्ठा जो है रंग नहीं है, वो अलग है, वो अलग टाइप्स हैं इसके। लेकिन जो चार टाइप्स आपको रंगों के अनुसार चलने हैं वो है काला, नीला, लोहित को आप लाल भी बोल सकते हैं, और हरिद्र हरा। बाकी क्षार मंजिष्ठा इसके दो टाइप हैं। तो इनसे हमें कैसे पित्तज प्रमेय लिखना है? पहला है काल में, दूसरा है नील में, तीसरा है लोहित में है या रक्त में ही भी आप इसे बोल सकते हैं, उसके बाद है हरिद्र में है, उसके बाद है क्षार में है और उसके लास्ट में है मंजिष्ठा में। तो यहीं पे इसके लक्षण भी डिस्कस कर लेते हैं। काल में क्या है, काल में में रंग के अनुसार चल रहे हैं तो रंग के ही अनुसार यहाँ पे इसके लक्षण होंगे। तो काल में में जो है कृष्ण तथा उष्ण मूत्र का त्याग है। नील में में है नीलकंठ के पंख के समान वर्ण वाला मूत्र त्याग होता है, यानी नीलकंठ के पंख के समान वर्ण वाला मूत्र त्याग। लोहित में इसको लाल रंग से भी कंपेयर करते हैं तो है रक्तवर्णी मूत्र त्याग। हरिद्र में नाम से क्लियर है हरा हरिद्रा, तो इसमें हरिद्रावर्णी मूत्र का त्याग होगा। क्षार में क्या है, सार के समान, सार पड़ा है तो क्षार के समान मूत्र का त्याग होगा। बाकी मंजिष्ठा में में क्या है, मंजिष्ठा के क्वाथ के समान वर्ण वाला, यानी जो मंजिष्ठा का क्वाथ हमने भैषज्य कल्पना वगैरह में, रसशास्त्र वगैरह में पढ़ा है, उसी क्वाथ के रंग वाला, वर्ण वाला जो है मूत्र हमें, मूत्र का त्याग होगा किसमें, पित्तज प्रमेह के मंजिष्ठा प्रमेह में। तो ये थे पित्तज प्रमेह के। इससे पहले देखिए कफज प्रमेह के। अब मेन तीसरा जो बचा है वो है वातज प्रमेह। तो वातज प्रमेह के चार टाइप्स हैं, बहुत इजी हैं, कोई ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। पहला है वसा में, दूसरा है मज्जा में, तीसरा है हस्ती में है, चौथा है मधुमेह। चारों के ही नाम के अकॉर्डिंग इसके लक्षण हैं। तो वसा में की अगर बात करी जाए तो वसा के समान मूत्र का त्याग जिसमें हो वो है वसा में। मज्जा में की बात करी जाए, मज्जा युक्त मूत्र यानी जिस मूत्र में मज्जा भी निकल रही हो वो है मज्जा में। हस्ती में हाथी के समान मूत्र का त्याग जिस मूत्र प्रमेह में होता है वो है आपका हस्ती में। मधुमेह आपको पता ही है, मधुर पांडु एवं रूक्ष मूत्र का जिस व्याधि में त्याग हो वो है मधुमेह। तो ये थे हमारे प्रमेह के भेद, जो मेन है कफज, पित्तज, वातज। तो अब बढ़ते हैं अपने अन्य भेदों की तरह जो अन्य आचार्यों ने वर्णित किए हैं। तो तीन आचार्यों ने वर्णित किए हैं, सुश्रुत ने, चरक ने और वाग्भट ने। तीनों के अकॉर्डिंग रिलेटेबल उनने वर्णन किए हैं, कोई अलग चीज़ नहीं बोली है। आचार्य सुश्रुत कहते हैं कि दो प्रकार के प्रमेय हैं, सहज प्रमेय और अपथ्य निमित्तज प्रमेय। सहज प्रमेय क्या है? जो हेरिडिटरी है, यानी आपको आपके एंसेस्टर से मिला है, वो है सहज प्रमेय। और दूसरा है अपथ्य निमित्तज प्रमेय, यानी अपथ्य के कारण जो आपने निमित्त किया है, जो आपने एक्वायर किया है, वो है आपका अपथ्य निमित्तज प्रमेय। सुश्रुत बताते हैं एक हेरिडिटरी होता है जो आपको मिला है, दूसरा आप एक्वायर करते हैं। तो सुश्रुत ये बोलते हैं। चरक क्या बोलते हैं? दो तरह के प्रमेय बोलते हैं, स्थूल प्रमेही और कृश प्रमेही। दो तरह के व्यक्तियों में प्रमेय का डिस्कशन किया है। स्थूल प्रमेही यानी ओबीस डायबिटिक, जो बंदा ओबीस है, जिसकी डायबिटीज ओबीस वे में है, तो वो हो गया ओबीस डायबिटिक। और जो कृश है, जिसको डायबिटीज़ है, कृश डायबिटीज़, तो वो है कृश प्रमेही। तो इनने बोला है मोटापे के और पतलेपन के उससे, और आपके सुश्रुत ने बोला था किससे, एक्वायर्ड और हेरिडिटरी के उससे। ना आचार्य वाग्भट जो तीसरे हैं वो बोलते हैं दो तरीके से, एक तो धातु का क्षय होने से जो प्रमेय हुआ, धातु क्षयजन्य प्रमेय, और दोषों की वृत्त होने से यानी दोषों की वृद्धि होने से जो प्रमेय हुआ वो है दोषवृत्तजन्य प्रमेय। तो बहुत ईजी है, तीनों ने अपने अलग अलग बताए हैं, तीनों ही रिलेटेबल हैं। नाउ इसके बाद बढ़ते हैं हम पूर्व रूप की तरफ कि प्रमेय के क्या क्या पूर्व रूप आपको मिलेंगे। तो पूर्व रूप देखा जाए तो पूर्व रूप में सबसे पहले आता है अतिश्वेत की प्रवृत्ति होती है। प्रमेह का जो भी व्यक्ति है, प्रमेह से जो भी पीड़ित है, उसको अतिश्वेत की प्रवृत्ति होगी, अब मतलब उसका पूर्व रूप रहेगा। और उसके बाद है शरीर का गंध आना, शरीर में से गंध आएगी, नेत्र वर्ण जिह्वा दंत में मलों की अधिकता होगी, मधुरस्यता होगी मुख में, क्योंकि कफ प्रधान त्रिदोष प्रकोपित है तो मधुरस्यता मुख में होगी। उसके बाद है शरीर व मूत्र में चींटियों का लगना, ये तो मेन लक्षण पूर्व रूप है, ये बहुत ईजी है और समझ में आ गया। ना साध्य साध्यता देखी जाए तो कफज प्रमेह साध्य है, पित्तज प्रमेह याप्य है, वातज प्रमेह असाध्य है, एवं जो सहज और कुलज प्रमेह जो आचार्य सुश्रुत ने बताए हैं वो आपके असाध्य हैं। तो ये था प्रमेह पूरा का पूरा आपका यहाँ पे डिस्कस हो चुका है, पूरा व्याधि परिचय से लेकर लास्ट तक।